पंचकुला के एक ब्यूटी पालर की मैनेजर के साथ अभधरता और पुलिस पर पैसे मांगने के कथित मामले में अब नया मोड आ गया है पिडित यूफ्ती ने ग्रहे मंतरी अनिलविच से मुलाकात कर शिकायत पतर दिया पिडित ने मंतरी को बताया कि कोई भी सुनवाई नहीं हो रही है पुलिस द्वारा 30 लाख रुपे दे कर राजी नामा का दबाव बनाया जा रहा है पुलिस द्वारा का जा रहा है कि केस वापस ले लो नहीं तो बूरी तरह से फसाया जाएगा हलाकि ग्रहे मंत्रिक के आदेशों पर आईजी भारती अरोडा की अगुवाई में जाच दल बनाया गया था जिसकी जाच प्रक्रिया लगबख पूरी हो चुकी है शिकायत पत्र में पिडित यूवती ने कहा कि एसीवी विजे देशवाल द्वारा आरोपी एसेचो को बचाने की कोशिश की जा रही है और उन्हें मामले से अलग किया जा रहा है पिडित ने हेड कॉंस्टेबल अनिल कुमार को बचाने की मांग की है पत्र में कहा गया है कि अनिल निर्दोश है और उसने एक ही व्यक्ति के जरिये पूलिस कमिशनर सोरप सिंग के पास भेजा था जहां पहली FIR दर्ज हुई थी पेड़ी त्यूफ्ति ने कहा कि आरोपी होंगार्ड जसनलाल ऐसे चोरविकांद शर्मा और डियस्वी विजे देशवाल की कॉल डिटेल निकलवाई जाये तो तीनों बेनकाब हो जाएंगे बता दे कि आईजी भारती को जाच मिलने के बाद हेड कॉंस्टेबल अनिल के खिलाफ कारेवाही की गई थी ग्रहेम मंतरी विजी ने कहा कि पेडित यूवती ने शिकायत पत्र दिया है जिसमें पूलिस के एक एसी पी पर राजी नामा करने का दबाव बनाने का आरोप लगाया गया है जाच आईजी भारती अरोडा कर रही है और किसी भी दोशी को बक्षा नहीं जाएगा जाच अदिकारी एवं आईजी भारती अरोडा ने कहा कि मामले की जाच प्रक्रिया पूरी हो चुकी है सिर्फ सी एफसल रिपोर्ट का इंतजार है और संभावना है कि अगले सब तहा तक रिपोर्ट भेज दी जाएगी मामले में जो भी दोशी है उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा तो वो लिखके भी दे गई है और मैं वो डी जी पी को उसको मार किया है कि इसकी जाच की जाए और उसके पर सस्त कारवे की जाए जो लोग इस परकार का दबाव डाल रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेड़ल मारिच पैलेस राजगराना और जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्पार्इज एसे ही लेडेस्ट पर पाने के लिए बल इकन को खिक कर हमारे चैनल को लाइग, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने बाद